हाय फ्रेंड्स, कैसे आप सब? मैं हूं प्रतीक और आप देख रहे हैं Trading Topper. आज हम बात करने वाले पावर ऑफ फाइनेंस लिमिटेड के बारे में, पीएफसी के बारे में। बहुत ही बढ़िया कंपनी है। आज हम इसका डिटेल टेक्निकल और fundamental दोनों एनालिसिस करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले बता दूं, मैं इस वीडियो में कोई भी बाय और सेल का सिग्नल नहीं दे रहा हूँ। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई जा रही है। तो शुरू करते हैं। तो power of finance corporation का जो मार्केट कैप है वो 33,000 करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप है। तो इस कंपनी का जो मार्केट कैप है वो अच्छा खासा मार्केट कैप है। स्टॉक पी जो है वो देखने लायक है, only two two point eight nine percent जो है इसका स्टॉक पी है। तो स्टॉक पी जो है बहुत ही अच्छा खासा स्टॉक पी जो अभी चल रहा है। तो हमें अच्छे खासे स्टॉक पी पे ये शेयर जो है मिल रहा है। पी के हिसाब से ये शेयर जो है बहुत ही सस्ते वैल्यूएशन पे हमें मिल रहा है। इसी के साथ इस कंपनी का जो आर ओ सी और आर ओ ई है, तो आर ओ सी जो है वो नाइन परसेंट है और आर ओ ई जो है वो ट्वेंटी वन परसेंट है। तो आर ओ सी और आर ओ सी दोनों ही कंपनी जो है अच्छा खासा हमें दे रही है। तो ये भी एक प्लस पॉइंट कंपनी की तरफ से हमें मिल रहा है। इसी के साथ इस कंपनी की जो डिविडेंड यील्ड रेशियो है वो seven point seventy nine percent है। तो डिविडेंड भी अच्छा खासा डिविडेंड देती है। सेवन यील्ड, इसका जो डिविडेंड यील्ड रेशियो है वो सेवन से ज़्यादा है। तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छी खासी बात है कि कंपनी जो है डिविडेंड भी देती है। ये इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा खासा प्लस पॉइंट है। इसी के साथ जो है इसकी जो करंट प्राइस चल रही है तो 128 जो है इसकी करंट प्राइस है, 128 अभी जो है करंट प्राइस चल रही है। लेकिन अगर हम इसकी बुक वैल्यू देखें तो बुक वैल्यू जो है वो 213 है। तो 230 की बुक वैल्यू और करंट प्राइस जो है बहुत ही कम है। तो इसके हिसाब से जो है बुक वैल्यू के हिसाब से भी ये शेयर हमें सस्ता मिल रहा है, पी के हिसाब से भी ये शेयर जो है सस्ता मिल रहा है, अच्छा खासा डिविडेंड भी दे रहा है। तो इसके हिसाब से जो है कंपनी बहुत ही सस्ते वैल्यूएशन पे हमें मिल रही है। तो हम इसकी जो है नेट प्रॉफिट को भी देख लेते हैं। तो ये कंपनी जो है नेट प्रॉफिट, ये कंपनी जो है नंबर वन पे रैंक कर रही है अभी इसके मार्केट कैप के हिसाब से। तो आप देख सकते हैं पावर, पावर जो सेक्टर है फाइनेंस सेक्टर, उसमें जो है नंबर वन पे आती है। तो ये जो इस कंपनी का नेट प्रॉफिट है मार्च 2020-21 में जो इसने नेट प्रॉफिट बनाया था वो 2922 करोड़ का था, 2922। उससे पहले जो था two hundred, two thousand eight hundred and ninety four था, उससे पहले 3249। तो अच्छा खासा नेट प्रॉफिट ये कंसिस्टेंटली कंपनी बनाती जा रही है। अभी भी जो है अच्छा खासा प्रॉफिट इस कंपनी ने बनाया है। अगर हम बात की जाए सालाना प्रॉफिट को, तो सालाना प्रॉफिट को भी हम देख लेते हैं। तो इस कंपनी का जो सालाना प्रॉफिट है मार्च 2020-21 में जो बना है वो 11,000 करोड़ का प्रॉफिट बना है, 11,748 करोड़ का। बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट इस कंपनी ने जो है दर्ज कर लिया है। उससे पहले 7 था, उससे पहले 9 था, तो अब भी जो है 11 मतलब बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट इस कंपनी ने जो है बना लिया है। तो इतना अच्छा प्रॉफिट जो है कंपनी कर रही है, फिर भी इसका जो है प्राइस बहुत ही कम है। तो ये हमारे लिए एक चांस है अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट के लिए।
अगर बात की जाए इस सेम कंपनी की जो प्रोमोटर्स है, तो क्योंकि ये गवर्नमेंट कंपनी है तो 55.99 परसेंट, फिफ्टी नाइन फिफ्टी फाइव परसेंट जो शेयर्स है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है। ये एक गवर्नमेंट कंपनी है तो इससे हमें fifty five point nine nine percent share जो है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास है। और पब्लिक के पास क्या है, seven percent, only seven percent share जो पब्लिक के पास बचते हैं। तो बहुत ही कम परसेंट शेयर जो है पब्लिक के पास है और गवर्नमेंट के पास जो है 55, तो प्रोमोटर्स के पास भी अच्छे खासे शेयर्स है। ये भी हमारे लिए एक पॉजिटिव बात है। अगर बात की जाए इनकी लाइबिलिटीज़ की, तो लाइबिलिटी भी जो पिछले 10 सालों में इन्होंने अच्छी खासी 83,000 से अभी जो है सेवन लाख सेवेंटी फाइव, मतलब बहुत ही 10 गुना जो है इन्होंने अपनी लाइबिलिटीज भी जो है बढ़ाई हुई है। तो बहुत ही अच्छा जो कंपनी ग्रो कर रही है, इससे हमें ये पता चलता है। तो फंडामेंटली ओवरऑल कंपनी जो है बहुत ही बढ़िया परफॉर्म कर रही है, पर फिर भी इस कंपनी का जो बिजनेस है वो पावर ऑफ फाइनेंस में आता है। इसी के साथ बता दूं ये जो है आर ई सी कंपनी है उनका भी, अ, शेयर जो है, अ, इनके पास है। तो बहुत ही कंपनी का बिजनेस भी अच्छा है, power finance, power of finance, power का बिजनेस भी अच्छा है, सब कुछ अच्छा है। पर फिर भी इस कंपनी की प्राइस क्यों कम है, हम टेक्निकल पर चार्ट पे समझ लेते हैं। तो टेक्निकल चार्ट पे जो है इसमें जो है वॉल्यूम ट्रेड हो रहा है, वॉल्यूम जो है अच्छा खासा आ रहा है, लेकिन इसकी जो प्राइस है वो ना तो ऊपर जा रही है ना तो नीचे जा रही है। इससे हमें ये पता चलता है। लगभग 2014 से ये जो शेयर है बॉक्स में अटका पड़ा है। हम इसे ऐसा बॉक्स में भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये शेयर जो है 2014 से अब तक जो है बॉक्स में है। तो बहुत देर से ये शेयर जो है नीचे ऊपर नीचे ऊपर कर रहा है, लेकिन अभी जो है इसके फंडामेंटल जो है बहुत ही अच्छे खासे दिख रहे हैं मुझे, क्योंकि इसके जो रिजल्ट्स आ रहे हैं पिछले कुछ क्वार्टर से बहुत ही अच्छे खासे आ रहे हैं। पिछले हाई को ये शेयर जो है ब्रेक करता जा रहा है और ओवरऑल बेसिस पे अभी जो है मार्केट भी ऑल टाइम हाई पे जा चुका है, तो मार्केट का भी इस शेयर को जो है सपोर्ट मिल सकता है। तो ओवरऑल बेसिस पे अगर हम देखें तो ये जल्द से जल्द 161 को जब ये ब्रेक करेगा, जो कि इसका जो है रेजिस्टेंस बनता है, तो 161 का जो है हमें शॉर्ट टर्म में टारगेट भी होता है। तो ये शेयर जो है अभी अपसाइड मोमेंटम दिखा रहा है, तो 161 तक ये शेयर जब जाएगा तो हमें 24% का प्रॉफिट होता है। तो ये शेयर का जो आप देख सकते हैं 161 को ये बहुत बार टच करके आया है, इस बार भी आया था, इस बार भी आया। अब भी जो है ये छोटा सा हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी हमें दिखाता हुआ दिख रहा है। तो ये से आप देख सकते हैं, मैं आपको ये दिखा देता हूँ। तो ये जो है ये जो है इसका जो है शोल्डर है और ये जो है हेड बनाते हुए अभी जो है दूसरा शोल्डर ये कंपनी बनाती हुई जा रही है। तो ये इसको भी जो है share market में पॉजिटिव संकेत माना जाता है technical analysis में। अगर हम इसकी बुक वैल्यू तक भी पहुंच जाए, क्योंकि नेट प्रॉफिट जो है हाईएस्ट तक पहुंच चुका है, कंपनी का बिजनेस भी ग्रो कर सकता है, आगे चलकर भी अभी भी ग्रो कर रहा है, इसकी जो लाइबिलिटीज भी बढ़ चुकी है, प्रमोटर्स में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ओवरऑल बेसिस पे अगर ज़्यादा नहीं, अगर हम बुक वैल्यू तक भी जा सके तो भी हमें कितना प्रॉफिट बनता है, 230 की जो है इसकी बुक वैल्यू है। और 230 तक जब भी ये शेयर जाता है तो हमें 76% का प्रॉफिट जो है आते हुए दिख सकता है। तो 76% जो है बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट है। 76 नहीं 82% का प्रॉफिट जो है हमें अगले कुछ महीने में या फिर एक साल डेढ़ साल में आते हुए दिख सकता है। 82% का प्रॉफिट जो है बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट है कंपनी में जो है। अब इसी के साथ हमें डिविडेंड भी मिलता है, तो वो भी 7% जो है डिविडेंड यील्ड रेशियो भी है कंपनी का, तो वो भी एक अच्छी बात है, डिविडेंड भी मिलेगा और उसी के साथ इसकी जो ग्रो करने के भी चांसेस है। अगर आप चाहे तो 61 को जब ये ब्रेकआउट देगा तभी भी आप खरीदारी कर सकते हैं, पर 61 का जो है शॉर्ट टर्म टारगेट बनता है और अगर ये 61 को ब्रेक करता है तो 230 का जो नेक्स्ट टारगेट बनता है वो लॉन्ग टर्म टारगेट बनता है इन्वेस्टमेंट के हिसाब से। तो अच्छा खासा शेयर है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, टेक्निकली भी जो है एक ही वैल्यू पे जो है ये ट्रेड कर रहा है, ये इसका जो प्रॉब्लम है। तो ये शेयर जो है ना तो ऊपर जा रहा है ना तो नीचे जा रहा है, पिछले 6-7 सालों से ये शेयर जो है उसी वैल्यू पे ट्रेड कर रहा है। तो ये जब भी मोमेंटम दिखाएगा हमें अच्छा खासा प्रॉफिट इसमें मिल सकता है। अगर बात की जाए पब्लिक वोट की, तो पब्लिक क्या चाहती है वो भी हम जान लेते हैं। तो पब्लिक जो है 77% लोग जो है वो बाय की तरफ वोट कर रहे हैं और 12% ओनली 12% लोग जो है वो सेल की तरफ वोट कर रहे हैं। तो पब्लिक वोट से भी हमें पता चलता है कि 77% लोगों के दिल में जो है बाय चल रहा है। इसी के साथ ये शेयर जो है वॉल्यूम भी अच्छा खासा ट्रेड कर रहा है और प्राइस भी हमें कम प्राइस पे जो है शेयर मिल रहा है। इसी के साथ फंडामेंटल भी कंपनी स्ट्रांग है, तो ओवरऑल बेसिस पे जो है शेयर जो है अच्छा खासा ग्रो करने के चांसेस है फ्यूचर में। इसके लॉन्ग टर्म में हमें इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है और शॉर्ट टर्म में जो है 160 का जो है अच्छा खासा टारगेट बनता है जो इसका रेजिस्टेंस है। तो ओवरऑल बेसिस पे कंपनी अच्छी है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा।